नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभीग आपके जैनल दो जीना इस्पिरेशन में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको नया घर बनाने वाले हो या घर में फिटिंग करवाने वाले हो तो आपको किस बोर्ड में कितने एम-म की वायर यूज़ चाहिए एसी के लिए आप कि तो दोस्तो आज की वीडियो सुरू करने से पहले मैं यह कहूंगा कि जितने भी मेरे भाई बंदू इस चैनल पे पहली बार आए हैं वह इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छी वीडियो लगे तो इसको सेर भी कीजिए अपने वाट्सप गूरूप में अपने कीजिएगा मेरे कोशिज रहेगी जल्दी से जल्दी उसका रिपलाइ करने की आज की वीडियो चुरू करते हैं दोस्तों जब आप वाइरिंग करने जाते हैं चाहे वो घर हो ओफिस हो दुकान हो या फिर जहां भी आप वाइरिंग करते हैं तो आपके माइन में एक क्वेसान आता है कि यहां पे हम कितने mm का वाइर इस्तमाल करें तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको सबसाता है। तो वाइरिंग करते हैं तो वहां पे आप रेड वाइर का इस्तमाल कर द्याका चिए गानी क्याय के इस को कंट्रोल करने के लिए मंपया प्लब का इसलाई है दोस्तों दिखिए जो हमारा बल्ब या फिर फेन है उसका वाट एचिन मच स्कॉएर अमें का वाdoing कर सकते हैं अब यदि आपका वाट टृटिंग 3950 है तो तो वहां पे आप 0.75 स्कॉर्र एम्रेंज का wire इस्तमाल करेगा, अब यदि जो आपके घर में light of fan हैं उसका वायर टेटिंग 500 हैं, तो वहां पे आप 1.2 म şunu का wire इस्तमाल कर सकते हैं, उसके बाद में यदि आपका जो light of fan हैं उसका wire टेटिंग 750 हैं, तो वहां पे आप 1.5 square mm का wire इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों यहां पे आप एक चीज़ notice कियोंगे कि यहां पे में एक चीज़ हमेसा बोलना हो कि what यरी इतना है तो हमें इतने square mm का wire इस्तेमाल करना है दोस्तों यह जो यहां पे what लिखा है यह सभी equipment पे लिखा होता है तो दोस्तों यहाँ पे जो हमार equipment है उसके wire trading के हिसाब से ही हम wire size का selection करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों यही आप यहाँ पे calculation नहीं करना चाते हैं तो आप बस आपके जो fan और light है उसके लिए एक square mm का wire इस्तेमाल कर लीजिए एक square mm का wire बहुत काफी है आपके जो fan और bulb है उसके लिए दोस्तों आपके घरों में जितने भी home appliance होते हैं सबका wire trading अलग-अलग होता है दोस्तों यहाँ पर मैंने एक PDF फाइल बनाया हूँ जिसमें मैंने हर एक electrical appliance का wire test कितना होता है उसको mention कर दिया हूँ दोस्तों यह जो PDF फाइल है उसका link में description में दे दूँगा आप वहाँ पर क्लिक करके इस PDF फाइल को download कर सकते हैं ठीके दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों देखेगा अब जो हमारे घरों में switchboard होता है उस switchboard से हम तकरते हैं दूसरे switchboard में एक wire को loop करके लेके जाते हैं अब यहाँ पर जो हमारा switchboard है उस switchboard तक जो wire हम loop करते हैं उसके लिए हम कितने square mm का wire इस्तमाल करें उसके लिए आप यहाँ पर देख लिजे यदि आपका switchboard है उस switchboard में cool load 500 watt होता है तो वहाँ पर आप एक square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं अब दोस्तों देखिए यह जो हमरा switchboard है यदि इस switchboard में हम 750 watt तक load देना चाहते हैं तो वहाँ पर हमें 1.5 square mm का wire इस्तमाल करना पड़ेगा उसके बारे में यदि हम इस switchboard में 2000 watt का load देना चाहते हैं तो वहाँ पर हमें 2.5 square mm का wire इस्तमाल करना पड़ेगा दोस्तों यदि आप यहाँ पर दूसरे switchboard से तीसरे switchboard में wire को look करना चाहते हैं तो इस condition में आपको क्या करना होगा आप इन दोनों switchboard पर कितने voltage का load देना चाहते हैं उसको calculate करिए और calculate करने के बाद आप यहाँ पर इस wire size के हिसाब से selection कर सकते हैं अब दोस्तों देखिए आपका जो distribution board है वहाँ से एक wire को आपके room तक लेके जाना चाहते हैं तो वहाँ पर जो wire इस्तमाल किया जाएगा वो कितने mm को होगा उसके बारे में जान लेते हैं तो दोस्तों देखिएगा यहाँ पर आपको wire size का selection करने के लिए आपको पूरे room का कितना load होगा उसको calculate करना पड़ेगा यानि कि कितने watt का हम load हमारे घर में यानि कि room में देना चाहते हैं तो उसका calculation कर लेंगे और उसको calculate करने के बार यादि आपका जो room है उसका load 1000 watt से कम आता है तो वहाँ पे आप 1.5 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं यादि 2000 watt है तो 2.5 और यादि 5000 watt है तो वहाँ पे आप 4 square mm का wire इस्तमाल करिएगा दोस्तों हमारे घरों में जो power socket इस्तमाल किया आता है उस power socket के साथ में हम अलग-अलग load को connect करते हैं जैसे की water, dispenser, gejal, washing machine, press, freeze और भी बहुत सारे electrical equipment को हम connect करते हैं इस power socket के दोरा तो यहाँ पे जो हमारा power socket होगा उस power socket के लिए जो हम wire का इस्तमाल करेंगे उसका selection करने के लिए हम सबसे ज़्यादा load वाला जो हमारा equipment होगा उसको calculate करेंगे जैसे की यहाँ पे जो हमारा load है सबसे ज़्यादा load हमारा washing machine का है इसलिए जो हमारा power socket होगा उसके लिए जो wire आएंगे उसका हम इस washing machine के load के हिसाब से select करेंगे तो यहाँ पे यदि आपका जो load है वो 500 watt से कम है तो आप वहाँ पे 1.5 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद में यदि आपका load 4500 watt है तो वहाँ पे आप 2.5 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं और 6000 watt के लिए 4 square mm का wire इस्तमाल करीएगा ठीक है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों हमारे घरों में इस्तमाल किया जाने वाला जो गीजर होता है उसके लिए आप 1.5 mm का वायर इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों यदि आप AC का वायरिंग करने जा रहे हैं तो A.C के लीए यदी आपका जो A.C.A. 1.5 तंग का है तो वहाँ पे आप 2.5 स्क्राइर अंग का वायर स्थमाल कर सकते हैं अब जो हमारे घरों में इस्तंग के जैने वाला वासिंग मसीन है फ्रीज है उसके लीए हम 2.5 स्क्राइर अंग का वायर इस्तमाल करते हैं ठेक है दोस्तों अब दोस्ते दिखिए जो हमारा energy meter होता है वहाँ से ले जाके जो हमारा main distribution board होता है वहाँ तक जो wire इस्तमाल किया आता है यानि कि ये वाली wire इस wire का जो size होगा वो हमारे पुरे घर के load पे depend करता है यदि हमारे घर का load 4000 watt टक है तो वहाँ पे हम 4 square mm का wire इस्तमाल करेंगे यदि हमारे घर का load 6000 watt है तो वहाँ पे हम 6 square mm का wire इस्तमाल करेंगे और यदि हमारे घर का load 10,000 watt है तो वहाँ पे हम 10 square mm का wire इस्तमाल करते हैं यानि कि जितना 2000 है उतना square mm का استعمال करेंगे जैसे कि मैंने आपको बताया 4000 watt के लिए 4 square mm और 6000 watt के लिए 6 square mm इसी पकासी जितना 1000 होगा उतना square mm का استعمال करते जाएंगे ठीके दोस्तों अब दोस्तों लिखिए जो हमारे घड़ों में वायर इस्तमाल करेंगे अब यदि हमारे घर का लोड 4500 वाट है तो वहां पे हम 2.5 स्क्वेर अम्म का वायर इस्तमाल करेंगे और यदि हमारे घर का लोड 8000 वाट है तो वहां पे हम 4 स्क्वेर अम्म का वायर इस्तमाल करते हैं अब दोस्तों बात करते हैं अर्थिंग के बा कर सकते हैं जैसे कि आपका घर जो है वह में 10 बाराव रूम हैं तो उसके साब से आप 4 पाइयर इसन्में का वाय , और जादा जैसे कि 15 20 का वायर है तो वहाँ आपके घर में ज़्यादा रूम्स है तो वहाँ पे जो मैन इंकामिंग अर्थिंग होगा वहाँ पे आप 10 स्क्वेर अम्म का वायर इस्तमाल करिएगा अब दोस्तों देखिए जो भी आपके घर में होम अप्लाइंस होंगे यानि कि जो 1000 वाट्स से ज़्यादे हैं उनके लिए आप 2.5 स्क्वेर अम्म का वायर इस्तमाल करिएगा 1000 वाट्स से उसका डेटिंग कम है तो वहाँ पे आप 1 स्क्वेर अम्म का वायर इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों हमारे घरों में जो UPS और inverter इस्तमाल किया रादा है उसके लिए हम कितने square mm का wire इस्तमाल करेंगे उसके बारे में जान लेते हैं तो देखिए दोस्तों यदि हमारे घरों में जो UPS और inverter है उसका rating 1kVA है तो वहाँ पे हम 1 square mm का wire इस्तमाल करेंगे उसके बार में यदि हमारा जो UPS है उसका रेटिंग 1.5 KVA है तो वहाँ पे हम 1.5 SQM का वायर इस्तेमाल करेंगे इसी परका से यदि हमारा जो inverter और UPS है उसका रेटिंग 2 से लेके 3 KVA तक है तो वहाँ पे हम 2.5 SQM का वायर इस्तेमाल करेंगे दोस्तों अभी तक जितने भी मैंने आपको wire size बताएं सब के सब उसके rating पर depend करता है चलिए मैं आपको एक simple तरीका बता देता हूँ जिसमें आपको calculation करने की जोट नहीं आप simply इस rating के हिसाब से wire size इस्तमाल कर लिजिएगा सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो हमारा energy meter है वहाँ से जो हमारा main distribution board है उस तक जो wire जाती है उसका rating कितना होना चीए दोस्तों यहाँ पर आप 4 या फिर 6 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों यहाँ आपका जो घर है वो 2 floor से जादा है तो वहाँ पर आपके घर का पूरा load को एक wire calculate कर लिजिएगा यानि कि अंदाजा निकाल लिजिएगा कि आपके घर का पूरा load कितना है उसके हिसाब से यहाँ पर wire size इस्तमाल कर लिजिएगा क्योंकि आपका जो पूरा घर का load है वो पूरा का पूरा इस wire पर depend करेगा तो आप यहाँ पर इसका rating निकाल लिजिएगा लेकिन यदि आपका जो घर है वो 2 floor से कम है तो आप वहाँ पर 4 से लेकि 6 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं कि जो हमारा man distribution board है वहाँ से जो wire जाती है हमारे room के लिए उसका rating कितना होना चाहिए यदि आपका जो room है उसमें cable light और fan का इस्तमाल किया जा रहा है तो वहाँ पे आप 2.5 square mm का wire इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों यदि आपका जो switchboard है उसमें heavy load connect करना चाहते है तो वहाँ पे आप 4 square mm का wire इस्तमाल कर लिएगा अब आपका जो light और fan है उसके लिए आप एक square mm का wire का इस्तमाल कर सकते हैं अब दोस्तों देखिए आपके room में एक switchboard से दूसरे switchboard में wire का loop होता है उसके लिए आप वहाँ पे 2.5 square mm का wire का loop करिएगा ठीके दोस्तों अब दोस्तों देखिएगा हमारे घरों में जो power socket होता है power socket में हम heavy load भी connect करते हैं कम load भी connect करते हैं इसलिए जितने भी power socket हूँ वह आप 4 square mm का wire का इस्तमाल करिएगा इस square mm के हिसाब से ही आपके घर में wiring करिएगा ठीके दोस्तों चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि जो हमारा wire size होता हूँ वह wire size कितने एंपे तक current ले सकते हैं दोस्तों एक चीज हमें साय याद रखिएगा जो हमार 0.5 square mm का wire होता है वह 5 amp तक current ले सकता है इसी प्रकार से जो हमारा wire 7.5 square mm का होता है वह 10 amp तक current लेगा और 1 square mm का wire 15 amp ले सकता है इसके बाद में 1.5 square mm का wire 18 amp ले सकता है उसके बाद में 2.5 square mm का wire 25 amp तक current ले सकता है दोस्तों 4 square mm का wire 35 amp तक current ले सकता है इसके बाद में 6 square mm का wire दोस्तों यहां पर जो आपका current rating है उसके हिसाब से भी आप वायर्ड का selection कर सकते हैं I hope कि दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद नाया होगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया थो